दवस्कार नौलेस पॉइंट में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम आपको इग्यार जरूरी सवाल पूछेंगे जो कि BPSC, बिहार पुलीस, दारोगा, समेत, SSC जैसे अन्य परतियों की परिक्षाओं में काम आएंगे ये सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान करेंट अफेर्स और भुगोल से रहेंगे, तो आई ही देखते हैं आप कितने सवालों का सही जवाब दे पाते हैं सवाल नमबर एक, आगरा नगर की अस्थापना किसने की? A. बहलोल लोदी, B. सिकंदर लोदी, C. इबराहिम लोदी, D. इन में से कोई नहीं इसका सही जवाब है, B. सिकंदर लोदी, सवाल नमबर दो, शिवाजी महराज के धार्मिक गुरू थे A. दुकाराम, B. एकनात, C. रामदास, D. जनानेश्वर, इसका सही जवाब है, C. रामदास सवाल नमबर तीन, काकोडी ट्रेन डकेती में चंदर शेखर आजाद का सहयोग किस महला नहीं किया? A. राजकुमारी गुप्ता, B. कुसुम अगरवाल, C. परकाश्वती यक्षपाल, D. बसंती देवी इसका सही जवाब है, A. राजकुमारी सवाल नमबर चार, इनमें से किसकी अस्थापना इंपेरियल रिकॉर्ट विभाग के रूप में की गई थी? A. राश्ट्रिय संग्रहाले कलकता, B. भारतिय पुड़ा तत्व सर्वेक्षन, C. सेंट्रल रिफरेंस लाइब्रेरी, D. राश्ट्रिय अभिलेखागार इसका सही जवाब है, D. राश्ट्रिय अभिलेखागार सवाल नमबर पाँच, निमलिखीत देशों में किनके बीच एतिहासिक मतदुनिया ख्षेत्र की दावेदारी जगड़ी की जड़ रही है इसका सही जवाब है, B. पुर्टगाल तथा यूनान, C. रोमानिया, D. बुल्गारिया इसका सही जवाब है, B. पुर्टगाल तथा यूनान सवाल नमबर छे, नंदा देवी चोटी किस भाग में है? A. असम हिमाले का भाग है, B. नेपाल का भाग है, C. पंजाव हिमाले का भाग है, D. कुमायू का भाग है इसका सही जवाब है, D. कुमायू का भाग है सवाल नमबर साथ, शेहतूत का फल है, A. सोडोसिस, B. साइकोनस, C. समाग, D. नट इसका सही जवाब है A. सोरोसिस सवाल नमबर आट हीरे का सबसे बड़ा व्यपार केंद्र किस देश में इस्थित है? A. बेल्जियम B. भारत C. अमेरिका D. फ्रांस इसका सही जवाब है बेल्जियम सवाल नमबर नौ भारत के नियंत्रक और महा लेखा परिक्षक की राज्य के लेखाओ संबंधी रिपोर्ट किसके सामने पेश की जाती है? A. राष्टपती B. राज्यपाल C. मुख्यमंत्री D. प्रधानमंत्री इसका सही जवाब है B. राज्यपाल सवाल नमबर दस भारती संबिधान में 11 मौलिक अधिकार कौन से संशोधन के बाद जोडा गया? B. 43 संविधान संशोधन C. 86 संविधान संशोधन D. 89 संशोधन इसका सही जवाब है 86 संविधान संशोधन साल नमबर 11 कोडिंग राष्ट्ये उद्यान किस परदेश में है? पिछले सेट में हमारे जिन दर्शकों ने सबसे ज़्यादा सही जवाब दिये हैं उनके नाम है आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए नमस्कार